Hey everyone, this is Manisha Chauhan and welcome to Unfurl Biology. आज के इस वीडियो के अंदर हम BHU MSc Zoology entrance के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हम देखेंगे कि आप क्या सिलेबस रेफर कर सकते हो अगर आप इस एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो। दूसरी चीज़ जो हम देखेंगे वो है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की जो लिस्ट मैंने बनाई है ये प्रीवियस ईयर पेपर्स के एनालिसिस के बेसिस पे बनाई है, यानी कि पिछले कुछ सालों में जिन टॉपिक से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन टॉपिक्स को मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट में डाल दिया। ठीक है, तो आप इन टॉपिक्स को जो मैं बताने वाली हूँ इनको आप पहले प्रिपेयर कर सकते हो, अपना टाइम मैनेजमेंट उस अकॉर्डिंग कर सकते हो कि इन टॉपिक्स को आप पहले कर लेना और बाद में जो भी बच जाएंगे टॉपिक्स उन पर स्विच कर जाना। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है कि सिर्फ इन्हीं टॉपिक्स को आप करके चले जाओ तो आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। अच्छे नंबर आ जाएंगे no doubt, but exam clear करने के लिए जो कॉम्पिटिशन है वो बहुत ज़्यादा टफ है, तो आपको उसको बीट करना है। ठीक है, तो पहले इन टॉपिक्स को कर लेना और फिर जैसे जैसे टाइम परमिट करेगा उसके अकॉर्डिंग जो बाकी के टॉपिक्स हैं आप उन पर स्विच कर सकते हो। फाइन। इसके अलावा अगर आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स के लिंक चाहिए तो वो डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐड कर दिए हैं, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। 2012 से लेके यानी 2012 से लेके 2020 तक, 2020 तक के जितने भी पेपर्स हैं msc zoology के, BHU के, वो सारे के सारे मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहाँ से देख सकते हो। सिलेबस की अगर हम बात करें, सबसे पहले सिलेबस के बारे में देख लेते हैं। BHU ने कोई भी एक पर्टिकुलर सिलेबस नहीं दिया है कि आप एमएससी एंट्रेंस के लिए ये सिलेबस रेफ़र करो, लेकिन इनके ब्रोशर के अंदर ये क्लियरली मेंशनड है कि अगर आप एमएससी एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो ना तो आप बैचलर्स का जो सिलेबस है ज़ूलॉजी का आप वो रेफ़र कर सकते हो। ठीक है, तो आप क्या करने वाले हो, आप BHU का जो बीएससी का सिलेबस है ज़ूलॉजी का आप उसको रेफ़र करोगे और अपनी एमएससी एंट्रेंस की तैयारी करोगे। इस सिलेबस का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, अदरवाइज़ वेबसाइट पे मिल जाएगा, वहाँ से कर सकते हो। ठीक है, ये कुछ यूनिट्स हैं जो आपको कवर अप करनी है अपने एमएससी एंट्रेंस के लिए according to the syllabus of BSc. आपकी ये यूनिट्स हैं जो आपको फोकस में रखनी है, इनको कवर करना है। ठीक है, सबसे पहले आती है आपकी सिस्टमैटिक्स एंड एनिमल डाइवर्सिटी, जिसके अंदर आप सिस्टमैटिक्स यानी टेक्सोनॉमी वगैरह पढ़ोगे। और दूसरी चीज़ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है एनिमल डाइवर्सिटी, यानी कि कॉर्डेट्स, नॉन कॉर्डेट्स, ये सारी चीज़ें आपको डील करनी है। ठीक है, बीइंग अ ज़ूलॉजी स्टूडेंट आप कभी भी ये नहीं सोच सकते कि एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भर भर के नहीं आएंगे, बिल्कुल आएंगे, इससे रिलेटेड भी आएंगे और एनिमल फिजियोलॉजी जो होती है वहाँ से भी क्वेश्चंस आते हैं, कंपैरेटिव के भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ से कोई भी टॉपिक आप स्किप करने की बिल्कुल भी नहीं सोचना है। ठीक है, इस यूनिट से मैं कोई भी नहीं बोलूँगी कि ये इंपॉर्टेंट है या वो इंपॉर्टेंट है, ऐसा कुछ नहीं है, ये पूरी यूनिट इंपॉर्टेंट है। इससे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि वो आपके पेपर का 40 टू 50% कवर कर लेते हैं। तो 40 टू 50% अगर ये दो चार जो यूनिट्स हैं वो कवर कर रही हैं तो आपको कोई नुकसान नहीं है इनको प्रिपेयर करने के लिए। ठीक है, इनको अच्छा खासा टाइम देके इनको आपको प्रिपेयर करना है। बट हाँ, ये मैं बता सकती हूँ कि आपको फोकस कहाँ रखना है जब आप तैयारी करोगे ना इन यूनिट्स की, तो आपको कहाँ कहाँ पर ध्यान देना है वो मैं बता देती हूँ। ठीक है, सबसे पहले आता है आपका organs. Organs in the sense कि कौन सा ऑर्गेनिज्म कौन से ऑर्गन को यूज़ करके कौन सा फंक्शन परफॉर्म कर रहा है, यानी कि ये वाला ऑर्गेनिज्म अगर एक्सक्रीशन करता है तो वो कौन से ऑर्गन्स को यूज़ करता है, अगर ब्रीदिंग करता है तो कौन से ऑर्गन्स यूज़ होते हैं, रेस्पिरेशन के लिए क्या यूज़ होता है, वगैरह वगैरह करके इस तरीके से क्वेश्चंस आपसे पूछ लिए जाते हैं। दूसरा यहाँ पे लिखा हुआ है डिजीजेज या फिर जो लाइफ साइकिल्स होती हैं वो कोटपाल आप रेफर कर सकते हो इस यूनिट के लिए। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म जो पैरासाइट्स होते हैं उनकी लाइफ साइकिल्स पढ़नी है। वो अपने होस्ट को किस तरीके से यूज़ करते हैं, कितने होस्ट यूज़ करते हैं, कौन सी वो बीमारियाँ कॉज करते हैं, वो सारा आपको पढ़ना है। फिर आते हैं लार्वल फॉर्म्स, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लार्वा आपको पता होना चाहिए कि कौन से ऑर्गेनिज्म के लार्वा का क्या नाम है, ठीक है, वो सारा आपको पता होना चाहिए। उसके बाद आती हैं बॉडी कैविटीज़, यानी सीलोम से रिलेटेड कौन से ऑर्गेनिज्म में किस तरीके से सीलोम प्रेजेंट है। Zoological names of some common animals, animals के नाम दे दिए जाते हैं, उनसे पूछा जाता है इनका साइंटिफिक नेम क्या है, या साइंटिफिक नेम दे दिया जाता है, पूछा जाता है कॉमन नेम क्या है, तो वो उस तरीके से आपको प्रिपेयर करना है। जो फिशेज़ होती हैं ना उनके स्केल से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो वो आप एक बार अच्छे से देख जाना। जॉ सस्पेंसोरियम से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आए हुए हैं, वो भी आपको देख के जाना है। ये जॉ सस्पेंसोरियम ये हर जूलॉजी वाले एग्जाम में ऑलमोस्ट पूछा जाता है, ठीक है, तो ये भी आपको देख के जाना है। डेंटिशन से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हुए हैं, बोन से रिलेटेड क्वेश्चन आए हैं। तो जब आप इस यूनिट को पढ़ोगे तो यहाँ पे आपका फोकस रहेगा। पढ़ना आपको जितना हो सकता है आप उतना इस यूनिट को तैयार करना है। ये कॉर्डेट, नॉन कॉर्डेट, ये वाली जो यूनिट्स रहती हैं इनको जितना हो सके उतना तैयार करना है। ये वाली कुछ मेन चीज़ें हैं जिन पे आपको अपना फोकस बना के रखना है, ठीक है, इनको तो बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। ओके, फिर आ जाता है आपका सेल बायोलॉजी। सेल बायोलॉजी के अंदर एपोप्टोसिस इज़ इंपॉर्टेंट कि कैसे सेल डेथ कराई जाती है, प्रोग्राम्ड सेल डेथ कैसे कराई जाती है, ये नेक्रोसिस से कैसे डिफरेंट है, वो सब। इसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, that is plasma membrane. Plasma membrane को चाहे दो दिन लगाओ चाहे तीन दिन, इसको बहुत अच्छे से करके जाना है, ठीक है। इसमें आपको पढ़ना क्या है कि कैसे कैसे हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर चीज़ें प्रेजेंट होती है, उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल किस तरीके से प्रेजेंट होता है, कौन कौन से लिपिड्स प्रेजेंट होते हैं, फैटी एसिड्स का क्या यहाँ पे काम रहता है कि मान लो अगर कोई फ्रीजिंग कंडीशन है तो क्या वहाँ पे सैचुरेटेड फैटी एसिड ज़्यादा मिलेंगे या फिर अनसैचुरेटेड ज़्यादा मिलेंगे, कोलेस्ट्रॉल कैसे हेल्प करता है अगर फ्रीजिंग एनवायरनमेंट है और अगर बहुत ज़्यादा हॉट क्लाइमेट है तो उस टाइम पे कोलेस्ट्रॉल किस तरीके से हेल्प करता है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी है, यानी बेसिकली इसकी फ्लूइडिटी के बारे में पढ़ना है आपको। जब आप प्लाज्मा मेम्ब्रेन पढ़ोगे इसका स्ट्रक्चर वगैरह हो जाएगा, उसके बाद आप आओगे इसके ट्रांसपोर्ट पे, यानी कि कैसे मॉलिक्यूल्स इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के एक साइड से दूसरी साइड मूव करते हैं, ठीक है। इसका अब एक्टिव प्रोसेस हो चाहे फिर वो पैसिव डिफ्यूज़न हो चाहे फैसिलिटेटेड डिफ्यूज़न हो, वो सारा आपको पढ़ना है, ठीक है। कौन से मॉलिक्यूल्स जो हैं वो बिना किसी ट्रांसपोर्टर के ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं, कौन से मॉलिक्यूल्स को हेल्प की ज़रूरत पड़ती है, कौन से मॉलिक्यूल्स को एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, उस तरीके से आपको पढ़ना है, ठीक है।
ओके, इसके बाद आता है आपका एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस आए हुए हैं, ये आपको पढ़ना है। फिर ये कुछ टॉपिक्स दिए हुए हैं, इसमें से क्रोमेटिन आपको पढ़ना है, हीट्रोक्रोमेटिन, यूक्रोमेटिन। सेल साइकिल के अंदर देख लेते हैं। सेल साइकिल के अंदर ना रेगुलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आए हुए हैं, तो ये नहीं करना कि सेल साइकिल और उसके फेजेस वगैरह पढ़ के छोड़ दिए। चेक पॉइंट्स के बारे में भी पढ़ना है, उसके अलावा साइक्लिन्स के बारे में भी और सी डी के, के बारे में भी पढ़ना है। कैंसर की जब आप स्टडी करोगे, जब कैंसर के बारे में पढ़ोगे तो उससे रिलेटेड जो टर्म्स होते हैं उन पर ध्यान देना। जैसे मेटास्टासिस अगर कहीं लिखा हुआ है तो उसका मतलब आपको पता होना चाहिए कि मेटास्टासिस का मतलब क्या है, ठीक है। जीन्स के बारे में पढ़ना है। अच्छा, ये जीन्स बहुत ज़्यादा हो जाएंगे तो इसका मैं बता देती हूँ। जो बुक आप रेफ़र करोगे, मान लो आप कूपर रेफ़र कर रहे हो, ठीक है, उसके अंदर जो डायग्राम्स दिए हुए हैं ना, जो आपको पाथवेज बना के दिखाए हुए हैं, उन्हीं के अंदर आप अगर समझ जाते हो, उन पाथवे के साथ साथ एक्सप्लेनेशन होती है, आप वो पाथवे देख लेना, उसका एक्सप्लेनेशन देख लेना, उतना बहुत हो जाएगा, उतने में आपके जो जीन्स हैं वो कवर हो जाएंगे और बेसिक एक आइडिया भी बन जाएगा कि कैंसर कैसे होता है, क्या होता है वगैरह वगैरह, ठीक है। फिर आते हैं ऑर्गेनल्स। ऑर्गेनल्स में आपका सबसे मेन जो है वो है लाइसोसोम। लाइसोसोम से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उसके पीएच पे बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है, उसके अंदर जो एंजाइम्स है वो किस तरीके से वर्क करें उस पर फोकस किया जाता है, और ये बहुत ही ईजी ऑर्गेनल है, ठीक है, कि कैसे फेगोलाइसोसोम्स वगैरह बनाता है, ये सब आपको देखना है। इसके अलावा भी जो ऑर्गेनल्स हैं वो जैसे माइटोकॉन्ड्रिया हो गया आपका, न्यूक्लियस हो गया, इन सबको भी आपको पढ़ना है, इनका स्ट्रक्चर और इनका बेसिक फंक्शन आपको पता होना चाहिए कि मतलब कहाँ पे किस तरीके से गोल्जी के अंदर किस तरीके से सिस्टर्ने वगैरह प्रेजेंट है वगैरह वगैरह, ये सारा आपको देखना है, ठीक है। फिर आता है मियोसिस एंड माइटोसिस, ये तो आपको पढ़ना ही है। इसके अंदर आपको फोकस कहाँ रखना है, इसके अंदर आपको डीएनए का कंटेंट और क्रोमोसोम का जो कंटेंट है कौन सी स्टेज पे कितना प्रेजेंट है वो फोकस होना चाहिए आपका। इसके अलावा कहाँ पे होमोलोगस क्रोमोसोम्स की सेपरेशन हो रही है, कहाँ पर सिस्टर क्रोमेटिड्स की सेपरेशन हो रही है, वो भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जब आप जंक्शंस पढ़ोगे तो उसके अंदर गैप जंक्शन पे ज़्यादा फोकस करना, क्योंकि यहाँ पर से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हैं, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है वो गैप जंक्शन वाले, बट आए हुए हैं, ठीक है। इसके अलावा भी जो हैं वो प्रेजेंट रहते हैं हमारी बॉडी के अंदर, जो भी जंक्शंस होते हैं वो पढ़ने हैं। और इसके अलावा एक आपका होता है E C M, extra cellular matrix, उसके अंदर क्या क्या प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं वो भी इंपॉर्टेंट है, वो भी पढ़ना है। फिर साइटोस्केलेटन आ जाता है। साइटोस्केलेटन के अंदर आपको जो भी टाइप्स हैं वो पढ़ने हैं। इसके अलावा जो एक्टिन मायोसिन होता है ना, माइक्रोफिलामेंट, उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। उससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं एक्टिन और मायोसिन से रिलेटेड। फिर आती है बायोकेमिस्ट्री। बायोकेमिस्ट्री के अंदर जितने भी पाथवे पढ़ोगे, ये वाले जो लिखे हैं, इसके अलावा भी जो पाथवे आप एनकाउंटर करोगे उस पाथवे के एंजाइम्स पे फोकस रखना, ठीक है। कौन सा एंजाइम कहाँ पे प्रेजेंट है, यानी कौन सा एंजाइम जो है वो इनर मेम्ब्रेन में प्रेजेंट है, आउटर मेम्ब्रेन में प्रेजेंट है, क्या कोई सा ऐसा एंजाइम है जो साइटोसोल के अंदर प्रेजेंट है, तो वो आपको पता होना चाहिए। यानी कौन से कंपार्टमेंट में, कंपार्टमेंट एज इन ऑर्गेनल, तो वहाँ पे कौन से ऑर्गेनल के अंदर क्या चीज़ हो रही है, ग्लाइकोलिसिस कहाँ हो रही है, क्रेब्स साइकिल कहाँ हो रही है, वगैरह वगैरह।
ठीक। पी के, पी एच और पी आई, इनका कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए, इनसे भी काफ़ी क्वेश्चंस आए हुए हैं। जितने भी आप रिएक्शंस पढ़ोगे उनके एंजाइम्स जो कि मैं बता चुकी हूँ, इसके अलावा जो प्रिकर्सर मॉलिक्यूल्स होते हैं उन पे भी ध्यान देना है, यानी कौन सी चीज़ किससे बन रही है वो उसका प्रिकर्सर हो जाता है, ठीक है। यानी कि अगर एक्स से वाई बन रहा है तो वाई का प्रिकर्सर इज़ एक्स, ठीक है, वो आपको देखना है। पूरी की पूरी जो पाथवे है या जो रिएक्शन है वो स्टार्ट कहाँ से आ रही है, स्टार्ट कहाँ से हो रही है, पहला मॉलिक्यूल कौन सा था, उस पर भी ध्यान देना है। फिर जब आप पढ़ोगे तो आपको कई जगहों पे देखने को मिलेगा बॉन्ड्स के बारे में, यानी ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड बन रहा है, यहाँ पे पेप्टाइड बॉन्ड बन रहा है, तो उस पर ध्यान देना है। जैसे बीटा वन फोर कहाँ पे लिंकेज है, तो वो सारा आपको पढ़ना है, ठीक है। प्रोटीन के स्ट्रक्चर्स जब आप पढ़ोगे प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, तो उसके अंदर भी आपको देखना है कि कहाँ पर कौन सा बॉन्ड प्रेजेंट होता है। एंजाइम्स की बात करते हैं, enzymes is very much important. Enzymes की क्लासिफिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। के एम का कॉन्सेप्ट, वी मैक्स का कॉन्सेप्ट, एक्टिवेशन एनर्जी का कॉन्सेप्ट, इनसे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं, ठीक है। और जब आप इन्हें पढ़ोगे तो माइकलिस मेंटन और लाइन वीवर बर्ग प्लॉट भी आ जाएगा इसी में, तो वो आपका यहाँ पे ही कवर हो जाएगा। रिड्यूसिंग नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स के एग्जाम्पल्स आर इंपॉर्टेंट. डीएनए का स्ट्रक्चर बेसिक जो वॉटसन क्रिक का है वो, उससे रिलेटेड जो भी आपके नंबर्स वगैरह दिए होते हैं कि कितने बेस पेयर वगैरह हैं, वो सारा पढ़ना है। इसके टाइप्स कौन कौन से होते हैं, B D N A, Z D N A वगैरह, ये सारा आपको पढ़ना है। A D N A. Ramachandran plot जो होता है इसका भी एक जो होता है ना बेसिक जस्ट आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ओके। फिर आता है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी। मोल बायो के अंदर आपको सेंट्रल डोगमा पे फोकस तो रखना ही है, ऑब्वियसली बात है। मोल बायो के अंदर सेंट्रल डोगमा के अराउंड ही चीज़ें घूमती है। सेंट्रल डोगमा यानी कि रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, ठीक है। इसको जब आप पढ़ोगे ना तो आप प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स को कंपेयर करके पढ़ोगे। डिफरेंसेस क्या हैं, प्रोकैरियोटिक एंजाइम्स कौन से हैं, यूकैरियोटिक एंजाइम्स कौन से हैं, डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, कैसे इनकी इनिशिएशन डिफरेंट है। ट्रांसलेशन जब पढ़ोगे तो बहुत ज़्यादा डिफरेंट होती है इनकी इनिशिएशन, ठीक है। इसके अंदर कौन सा राइबोसोम यूज़ हो रहा है, इसके अंदर कौन सा राइबोसोम हो रहा है, तो वो सारा आपको डिफरेंसेस के टर्म्स में इसको पढ़ना है अच्छे से। न्यूक्लियोसोम का स्ट्रक्चर पढ़ना है, कैसे न्यूक्लियोसोम बनता है, हिस्टोन कैसे उसके अराउंड कॉयल होता है, कौन कौन से हिस्टोन प्रोटीन्स होते हैं, एच वन का क्या काम होता है, लिंकर डी एन ए क्या होता है वगैरह करके। आर एन ए की प्रोसेसिंग पढ़नी है, capping, tailing, splicing, R N A editing, इसके अलावा ऑल्टरनेटिव स्प्लाइसिंग क्या होता है वो सारा। फिर म्यूटेशंस आती हैं। म्यूटेशंस जब आप पढ़ोगे तो उसमें कुछ टाइप्स ऑफ म्यूटेशंस होती हैं, deletion mutation, insertional mutation, translocation बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो सारा आपको पढ़ना है। इसके अलावा कुछ इंड्यूस्ड म्यूटेशन होते हैं, स्पॉन्टेनियस म्यूटेशंस होते हैं। कोई भी अच्छी बुक ले लेना इसकी मोल बायो की, उसमें आपको मिल जाएगा, वॉटसन ले लेना, ठीक है। Wobble hypothesis is important and post translational modifications भी आपको पढ़ने हैं। पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशंस ये आपको पाथफाइंडर में अच्छा खासा मिल जाएगा, उतना कंटेंट भी बहुत है।
ओके, फिजियोलॉजी की अगर हम बात करें तो ब्लड से रिलेटेड यानी कि आपके हार्ट से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें आपको अच्छे से पढ़नी है, यानी कि आपके ब्लड के अंदर क्या कॉम्पोजिशन होता है, कौन सा सेल टाइप होता है, पॉली मॉर्फोन्यूक्लियर कौन कौन से होते हैं वगैरह करके। इसके अलावा आपकी cardiac cycle is important, ECG is important, ठीक है। मोड ऑफ एक्सक्रीशन आपको पता होना चाहिए कि कौन सा ऑर्गेनिज्म किस तरीके से कौन सा नाइट्रोजनस वेस्ट एक्सक्रीट करता है। जब आप फिजियोलॉजी की बुक पढ़ते हो ना तो उसमें इंट्रोडक्शन में स्टार्टिंग में मोस्टली चैप्टर्स के अंदर ना डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स का एक कंपैरेटिव दिया होता है, शॉर्ट में दिया होता है बट दिया होता है, तो उसको भी अच्छे से कर लेना, ठीक है। न्यूरॉन्स के बारे में आपको पढ़ के जाना है, मेम्ब्रेन पोटेंशियल के बारे में पढ़ के जाना है, एनवायरमेंटल अडेप्टेशंस आप पढ़ के जाओगे, ये जब आप पढ़ोगे तो आ, कोई भी चैप्टर आप पढ़ोगे इससे रिलेटेड फिजियोलॉजी की बुक्स में से तो पायोकिलोथर्म्स और होम्योथर्म्स का कहीं ना कहीं पे तो मेंशनिंग होगी, ठीक है। एनवायरमेंटल अडेप्टेशंस आपको पढ़नी है। इसके अलावा ऑक्सीजन एंड CO2 का जो ट्रांसपोर्ट है वो कैसे हो रहा है और ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस आए हुए हैं, ठीक है, वो भी आपको पढ़ना है। अब हम बात करते हैं एंडोक्राइनो में। एंडोक्राइनो में वैसे तो सारे के सारे ग्लैंड्स और उनसे क्या क्या सिक्रीट होता है वो वो तो आपको पढ़ना ही है, ठीक है। इसके अलावा जो प्रेगनेंसी के टाइम पे जो जो हार्मोन्स होते हैं उनकी कैसे फ्लक्चुएशन होती है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आए हुए हैं, ठीक है। पैनक्रियाज पे बहुत ज़्यादा फोकस किया हुआ है, इसके अलावा वसोप्रेसिन पे बहुत ज़्यादा फोकस किया है, वसोप्रेसिन पे काफ़ी भर भर के क्वेश्चंस हैं, तो वो आपको पढ़ने हैं, ठीक है। फीडबैक मैकेनिज्म्स आपको देखने हैं कि किस तरीके से नेगेटिव फीडबैक है या किस तरीके से लूप चलता है, पूरा प्रोसेस जो चलता है इसका हार्मोन्स वगैरह का, वो आपको पढ़ना है, ठीक है। फिर आते हैं हम डिजीज़ पे। देखो इसका जो सिलेबस है ना उसके अंदर चार आपको ऑलरेडी मेंशन करके दी हुई हैं ये वाली, इनमें से गॉइटर और एडिसन्स डिजीज़, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आए हुए हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी दोनों से नहीं आएंगे, जब ये सिलेबस में डायरेक्टली मेंशन की हुई हैं तो फिर इनको छोड़ने का कोई मतलब नहीं बनता, ठीक है। तो ये चारों के चारों आपको अच्छे से करके जानी है। इसके अलावा अगर आपको दिख जाता है कि ठीक है भाई ये वाला जो हार्मोन है अगर इसके अंदर कुछ दिक्कत हो जाती है तो ये प्रॉब्लम हो जाएगी, तो वो आप एक एनलिस्टिंग कर सकते हो और फिर उसको लर्न कर सकते हो, ठीक है। ओके, डेव बायो से रिलेटेड ये कुछ टॉपिक्स हैं जो आपके अननोन तो नहीं होंगे, या आपने देखे होंगे टॉपिक्स, ये बहुत ही कॉमन टॉपिक्स है और यहीं से क्वेश्चन उठ के आते हैं अगर डेव बायो से क्वेश्चन उठ के आने हैं तो। गैस्ट्रुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी डेफिनेशन बस आपको पता होनी चाहिए और इसके एग्जाम्पल्स पता होने चाहिए, आपके क्वेश्चंस आराम से सॉल्व हो जाएंगे। सेम चीज़ क्लीवेज पैटर्न की है, कौन से ऑर्गेनिज्म में कौन सा क्लीवेज पैटर्न यूज़ होता है और किस तरीके से इसकी डेफिनेशन रहती है वो आपको पता होनी चाहिए। एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स आपका बेसिक क्लियर होना चाहिए, कौन सी क्या कर रही है। रीजनरेशन थोड़ा अच्छा टॉपिक है, इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ना। कॉम्पिटेंस डिटर्मिनेशन डिफ्रेंसिएशन में क्या डिफरेंस रहता है वो, कॉम्पिटेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे हुए हैं। इंडक्शन क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए। डिटर्मिनेशन डिफ्रेंसिएशन में क्या डिफरेंस है वो पता होना चाहिए। डिटर्मिनेशन का मतलब होता है कि सेल ने डिसाइड कर लिया है कि ठीक है मैं किडनी का सेल बनूंगा, अब वो अपनी फेट को चेंज नहीं करेगा, यानी अब वो वापस से किडनी का सेल उसने कर लिया है ना डिसाइड कि किडनी का सेल बनूंगा, अब वो इसको चेंज नहीं करेगा, तो हम कहेंगे कि हाँ वो डिटरमाइन हो गया, डिटर्मिनेशन उसने कर लिया है। और जब वो फाइनली किडनी का सेल बन जाता है तो हम उसे कहते हैं कि ठीक है अब ये डिफ्रेंशिएटेड है। तो ये जो माइन्यूट माइन्यूट डिफरेंसेस हैं ये आपको पता होने चाहिए, ठीक है।
ओके, फिर आता है मैमल्स के अंदर जो प्लेसेंटा है उसके बारे में आपको पढ़ना है, इसके टाइप्स वगैरह पढ़ने हैं, क्लासिफिकेशन वगैरह पढ़नी है, तो इससे रिलेटेड नोट्स जो हैं वो टेलीग्राम में एडेड है, आप वहाँ से ले सकते हो। फ्रॉग की डेवलपमेंट से रिलेटेड जो हैं क्वेश्चंस आई थिंक तीन चार तो मैंने पिछले पाँच साल के क्वेश्चन पेपर्स में ही देख लिए थे, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। आपको पढ़ना कैसे है इसको, जब आप पढ़ोगे तो कुछ टर्म्स आएंगी जैसे कि ग्रे क्रिसेंट है, ऑर्गेनाइजर है, ये कॉर्टिकल रोटेशन वगैरह है, इस तरीके के कुछ टर्म्स आएंगे, उसका मतलब आपको पता होना चाहिए। ये टर्म्स और इस प्रोसेस में क्या क्या टर्म्स यूज़ हो रही हैं वो पता होना चाहिए। क्या स्पर्म की एंट्री की वजह से कॉर्टिकल रोटेशन होता है, कॉर्टिकल रोटेशन की वजह से ग्रे क्रिसेंट पे क्या फ़र्क पड़ता है, ग्रे क्रिसेंट ऑर्गेनाइजर वगैरह ये कौन से रीजन में प्रेजेंट होते हैं, ये बेसिक बेसिक डिटेल्स आपको पता होनी चाहिए। फेट मैप का मतलब क्या होता है, इस तरीके के भी बेसिक क्वेश्चंस आए हुए हैं, ठीक है। सो डेव बायो ईजी है, एक बार आप करोगे ना तो इसमें ज़्यादा कुछ लर्न करने का नहीं है, एक बार समझ में आ जाए तो हो जाएगा। ओके, जेनेटिक्स की बात करते हैं। जेनेटिक्स जब आप पढ़ोगे तो इससे रिलेटेड जो भी टर्म्स आपके सामने आ रही हैं, जैसे कि होमोजाइगस का मतलब क्या होता है, हेमीजाइगस का क्या मतलब होता है, हेट्रोजाइगस क्या होता है, ये सारा आपको देखना है, वो तो बेसिक चीज़ें हैं, वो तो आप ध्यान दोगे ही। इसके अलावा जब आप मेंडल पढ़ते हो ना तो कुछ मेंडल के एक्सेप्शंस भी होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं एक्सटेंशन ऑफ मेंडल, जिसमें आपका मल्टीपल एलिलिज्म आ जाता है, पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस आ जाता है, एपिस्टासिस वगैरह आ जाता है। और जब आप इन्हें पढ़ोगे ना तो इनसे रिलेटेड रेशियोज़ होते हैं जो आपको पढ़ने हैं, जैसे एपिस्टासिस के रेशियोज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको पढ़ने हैं। टेस्ट क्रॉस से रिलेटेड एक बेसिक सा क्वेश्चन आ जाता है, दे देते हैं कि ठीक है हमने इस तरीके से क्रॉसिंग की, इसको क्या कहते हैं, इसको टेस्ट क्रॉस कहते हैं। तो टेस्ट क्रॉस, बैक क्रॉस, इन सब का बेसिक आपको मीनिंग पता होना चाहिए। जाइंट क्रोमोसोम से दो तीन क्वेश्चंस मैंने देखे थे, वो आए हुए हैं। मैटरनल इनहेरिटेंस और मैटरनल इफेक्ट के बीच का डिफरेंस क्या होता है, इसमें से आई थिंक कापा पार्टिकल का था वो क्वेश्चन जो मैंने देखा था, कापा पार्टिकल का था और एक दो और थे, ठीक है। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आए हुए हैं। डिसऑर्डर्स की अगर मैं बात करूँ तो क्राइडो कैट से रिलेटेड दो तीन क्वेश्चंस आए हुए हैं ऑलरेडी। इसके अलावा क्लाइनफेल्टर से रिलेटेड क्वेश्चन था, टर्नर भी इंपॉर्टेंट है, डाउन सिंड्रोम भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये वाले जो है ना ये डायरेक्टली सिलेबस में मेंशन भी हैं और इनसे रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चंस भी पेपर में आए हुए हैं, ठीक है। ओके, फिर आता है सिस्टिक फाइब्रोसिस, इससे रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन थे तो मैंने इसे अलग से मेंशन कर दिया। सिस्टिक फाइब्रोसिस आप पढ़ के जाओगे। सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए कौन से ऑर्गेनिज्म में क्या सिस्टम रहता है वो आपको पढ़ कर जाना है। डीएनए डैमेज एंड रिपेयर के जो क्वेश्चन थे उनमें से सबसे ज़्यादा जो फोकस था वो था जीरोडर्मा पिगमेंटोसम पे, तो वो जो डिजीज़ है उसके बारे में पढ़ के जाना है। इसके अलावा जो डीएनए डैमेज एंड रिपेयर जब आप पढ़ोगे ना तो उसके अंदर कुछ टाइप्स आएंगे, तो उन टाइप्स का आपको जस्ट पता होना चाहिए कि कौन सा रिपेयर सिस्टम कौन से वाले एबनॉर्मेलिटी के केस में यूज़ होता है, ठीक है। Operons are important no doubt, pedigree is important no doubt, लेकिन पेडिग्री के जो क्वेश्चंस है ना इस एग्जाम में BHU में मेनली ब्लड ग्रुप से रिलेट करके दिया हुआ है, यानी कि पेरेंट्स के या तो ब्लड ग्रुप दे दिया जाएगा, बच्चे का बताना है, प्रोबेबिलिटी बतानी है, किसी भी तरीके से पेडिग्री एंड ब्लड ग्रुप को रिलेट करके क्वेश्चन बनाया हुआ था। फिर आता है जीन ऑर्डर।
जीन ऑर्डर के बहुत ही सिंपलेस्ट फॉर्म के क्वेश्चंस दिए हुए हैं इन्होंने। मैं लास्ट में एक स्लाइड दिखाऊंगी, उसके अंदर कुछ क्वेश्चंस दिखाऊंगी, उसमें मैंने रखा हुआ है जीन ऑर्डर से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। बहुत ज़्यादा हैवी क्वेश्चंस नहीं होते हैं, बेसिक क्वेश्चन होते हैं, लेकिन आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तभी आपसे सॉल्व होंगे, ठीक है। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए कि सिंगल क्रॉसओवर क्या होता है, डबल क्रॉसओवर क्या होता है, वो आपको बेसिक पता होना चाहिए, ठीक है। कॉन्जुगेशन, ट्रांसडक्शन, ट्रांसफॉर्मेशन जो कि बैक्टीरिया करता है हॉरिजॉन्टल जीन ट्रांसफ़र के फॉर्म में, तो वो आपको पता होना चाहिए। कॉन्जुगेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा पूछे गए हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि ट्रांसडक्शन ट्रांसफॉर्मेशन को छोड़ दोगे, इनको भी करके जाना है। अच्छा, ये कुछ डिजीज़ेज़ हैं जो कि स्पेशली सिलेबस में मेंशन की हुई थी, तो ये आपको पढ़ के जाना है। हंटिंगटन से रिलेटेड आए हुए हैं क्वेश्चन, तो ये तीनों के तीनों आपको पढ़ने हैं। ओके, एवोल्यूशन एंड इकोलॉजी की अगर मैं बात करूँ तो एवोल्यूशन में ये कुछ बेसिक से ही टॉपिक हैं जो आपने सुने भी होंगे, लैमार्किज्म, डार्विनिज्म, नेचुरल सिलेक्शन, ये सारा आपको पढ़ना है, ठीक है। मैन एंड हॉर्स दोनों के एवोल्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन है। हार्डी वीनबर्ग से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, ये तो आपको छोड़ना ही नहीं है। जियोलॉजिकल टाइम स्केल से भी कुछ क्वेश्चन हैं, इसमें देखो याद करने में ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन एक बार याद हो जाता है तो हो सकता है कि क्वेश्चन आ जाए और आप आराम से उसको सॉल्व कर लोगे चुटकियों में। तो इसको अगर आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो। इसमें आपको पढ़ना क्या है कि कौन से एपॉक में या कौन से एरा में या कौन से पीरियड में कौन सी इवेंट हुई थी, यानी कि डायनासॉर्स कब आए थे, ठीक है, ट्रायासिक में क्या क्या इवेंट्स हुए थे, जुरासिक में क्या क्या इवेंट्स हुए थे, इसके अलावा डायनासॉर्स ख़त्म कब हुए हैं, बर्ड्स कब आई थी, सबसे पहली बर्ड कब देखी गई थी, पहले एंजियोस्पर्म्स कब देखे गए थे, इस तरीके के क्वेश्चंस होते हैं जो आ सकते हैं। एंजियोस्पर्म से रिलेटेड तो शायद नहीं आएगा क्योंकि जूलॉजी का एग्जाम है, तो जो भी एनिमल्स से रिलेटेड है डिटेल्स वो आप जियोलॉजिकल टाइम स्केल का देख सकते हो। Okay, speciation is important, genetic drift के दोनों types are important, homologous analogous के एग्जाम्पल्स आर इंपॉर्टेंट. ये भी देख लेना, कई बार वो ऐसे देते हैं कि डाइवर्जेंट एवोल्यूशन से कौन सा ऑर्गन बना होगा, तो उसमें आपको होमोलोगस सेलेक्ट करना है क्योंकि होमोलोगस ऑर्गन्स जो हैं वो डाइवर्जेंट एवोल्यूशन का रिजल्ट होते हैं। एनालॉगस तब बनते हैं जब कन्वर्जेंट एवोल्यूशन होती है, ठीक है। तो वो बेसिक बेसिक क्लियर करना है आपको और एग्जाम्पल्स आर इंपॉर्टेंट. इकोलॉजी की अगर मैं बात करूँ तो इंक्लूसिव फिटनेस से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हैं, बायोजियोकेमिकल साइकिल से रिलेटेड क्वेश्चन आए हैं, पॉपुलेशन पिरामिड से रिलेटेड आए हुए हैं। ये जो एंडेंजर्ड और वल्नरेबल मैंने लिखा हुआ है ना, इन दोनों से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हुए हैं, ठीक है। हो सकता है कि आपके एग्जाम में थ्रेटेंड पूछ लें, तो मेन मेन जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनके नाम आप पता कर सकते हो। स्पीशीज़ का कॉन्सेप्ट ये कुछ दिए हुए थे, कुछ कुछ लोगों ने अलग अलग तरीके से डिफाइन किया था स्पीशीज़ को, तो वो आपको पता होना चाहिए। बर्गमैन्स रूल, एलेंस रूल और ग्रॉगर, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भी कुछ हैं जो आपको पता होना चाहिए, जैसे डोलो है, ये सारा का सारा डोलो पूछा नहीं गया बट अभी कुछ प्रीवियस जो दूसरी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें काफ़ी तवज्जो दी गई है उसको, तो वो भी आप पढ़ के जा सकते हो। ओके, एनिमल बिहेवियर की अगर हम बात करें तो taxis and kinesis is important. Communication किस तरीके से होता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन से, फेरोमोन्स से रिलेटेड क्वेश्चन से, ठीक है, बायोलॉजिकल रिदम से रिलेटेड है और you social organism से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछे हुए हैं बी एच यू में पिछले कुछ सालों में।
इम्यूनोलॉजी में दो टॉपिक्स को मैं बोलूँगी कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला, जो इम्यूनोग्लोबुलिन्स है ना, उनके फंक्शंस और उनका स्ट्रक्चर, ये हद से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और दूसरा आ जाता है आपके डिसऑर्डर्स, ठीक है, ये दोनों तो हैं ही इंपॉर्टेंट। इसके अलावा जो पूछे हुए थे वो मैंने बता दिया। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम में आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, इसके जो टाइप्स हैं वो पता होने चाहिए, कहाँ पे एंटीबॉडी यूज़ हो रही है, कहाँ पे नहीं हो रही है, बेसिक बेसिक पता होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, टी सेल और बी सेल की मैचुरेशन के बारे में जब आप पढ़ोगे कि कहाँ पे कौन मेच्योर होता है, बी सेल जो है वो इमेच्योर होते हैं तो हम उन्हें क्या कहते हैं, इसके अंदर कौन से रिसेप्टर होते हैं, टी सेल के रिसेप्टर को क्या कहते हैं, बी सेल का रिसेप्टर क्या वो सिक्रीट आउट हो जाता है या फिर हमेशा मेम्ब्रेन पे बाउंड रहता है, ये बेसिक बेसिक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इसके लिए आप क्यू भी रेफ़र कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको वो नहीं रेफ़र करनी है तो आप रॉइट रेफ़र कर सकते हो। रॉइट भी नहीं रेफ़र करना है तो फिर यूट्यूब के वीडियोज़ रेफ़र कर सकते हो, उतना भी आई थिंक इनफ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ टर्म्स हैं जैसे कि एलीलिक एक्सक्लूजन और एंटीबॉडी डाइवर्सिटी, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं वो रिपीट किए हुए थे, तो ये टर्म्स आपकी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ये आपको पढ़नी है, ठीक है, ओके। फिर कुछ टॉपिक्स हैं जैसे कि ग्राम स्टेनिंग आपको पढ़नी है, क्या होती है, gram positive bacteria negative bacteria में डिफरेंसेस क्या होते हैं, इनकी सेल वॉल में बेसिकली डिफरेंस होता है, आउटर मेम्ब्रेन किस में प्रेजेंट है किसमें नहीं, तो इनके डिफरेंसेस पता होने चाहिए, डिजीजेस पता होनी चाहिए, होस्ट पैरासाइट इंटरेक्शंस आपको पता करनी है। इसके अलावा जो विरुलेंस फैक्टर्स होते हैं, टॉक्सिन्स होते हैं, माइक्रोबायो के जो बेसिक टॉपिक्स हैं वो आपको कवर करके जाना है। ज़्यादा नहीं पूछे गए थे, बस इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड घुमा फिरा के क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो ये चार पांच टॉपिक्स हैं जो आपको कवर करने हैं। फिर आती है एनवायरमेंटल बायोलॉजी, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आए हुए हैं, मतलब एक या दो तो हर पेपर में पूछे जाते हैं। इसके अंदर जैसे कि रिजर्व्स हैं, नेशनल पार्क्स हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं, इनसे रिलेटेड आएंगे। इनमें से कौन सा इन सिटू है, कौन सा एक्स सिटू है, इसके अलावा जो एग्जाम्पल्स हैं वो आप लर्न कर सकते हो। कैसे आप कंजर्वेशन स्ट्रैटेजीज अपना सकते हो, इन्वेसिव स्पीशीज़ से रिलेटेड दो तीन बार पूछा गया है तो वो आपको पढ़ना है। इकोसिस्टम के टाइप्स और इकोटोन्स के बारे में आपको पढ़ना है। ये वाला जो टॉपिक है अगर आप पाथफाइंडर से भी कवर कर लेते हो वो मोर देन इनफ है, ठीक है। जैसे कि आपका यहाँ पे ग्रासलैंड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा हुआ था, ठीक, तो हो सकता है अगली बारी फॉरेस्ट से रिलेटेड पूछ लें, तो पाथफाइंडर से आप इस टॉपिक को कवर कर सकते हो, इकोसिस्टम टाइप्स वगैरह को। ओके, तो ये कुछ टेक्निक्स हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो थे उनमें से जो जो टेक्निक्स पूछी गई हैं ना वो मैंने सारी यहाँ पर एनलिस्ट कर दी हैं, ठीक है। इसके अलावा भी हो सकता है आपको इसके सिलेबस के अंदर और टेक्निक्स देखने को मिले, लेकिन ये वो टेक्निक्स हैं जो पिछले कुछ पेपर्स में पूछी गई हैं, ठीक है, पिछले कुछ सालों में पूछी गई हैं, तो आप कर सकते हो। इसमें से ये वाली टेक्निक से दो तीन क्वेश्चंस देखे मैंने। इसके अलावा जो सिलेबस है ना उसके अंदर ये वाले टेक्निक्स भी मेंशन है, तो मैंने ये भी यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है, क्योंकि इससे पूछा गया तो हो सकता है अगली बार यहाँ से पूछ ले। ये इंपॉर्टेंट है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स इंपॉर्टेंट है, सेंट्रीफ्यूगेशन से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं और माइक्रोस्कोपी पे भी बहुत ज़्यादा ध्यान दिया एग्जामिनर ने। तो ये कुछ टेक्निक्स हैं जो पहले पूछी गई हैं, बट इनमें से जो मेन मेन है जो रिपीटेटिव तरीके से पूछी गई हैं वो मैंने बता दी, ठीक है। और हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट में स्ट्रिंजेंसी के कॉन्सेप्ट पे इन्होंने ध्यान दिया हुआ था, ठीक है, जैसे सॉल्ट वगैरह यूज़ करके कैसे बॉन्ड्स को हम चेंज करा सकते हैं, बॉन्डिंग अच्छी करा सकते हैं या कम करा सकते हैं, उस पर ध्यान दिया हुआ था। स्ट्रिंजेंसी का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए।
ओके, तो ये टॉपिक्स थे कुछ जो इंपॉर्टेंट थे, ये आप करके जा सकते हो। पहले इनको कवर कर लेना, फिर दूसरे टॉपिक्स पे स्विच करना। अब यहाँ पे जो आप देख रहे हो ना, ये वो क्वेश्चन है जो मैंने कहा था ना कि मैं बताऊँगी। तो ये वाला जो क्वेश्चन है, मैंने कहा था एंजाइम की क्लासिफिकेशन इज़ इंपॉर्टेंट, ये वहाँ से आया है, ठीक है। आपको क्लासिफिकेशन के साथ साथ आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी क्लास के एंजाइम क्या काम कर रहे हैं। एक दो एग्जाम्पल्स भी अगर कर लेते हो तो सेफ साइड पे रहोगे। हो सकता है अगली बारी वो बता दे कि ये वाला एंजाइम जो है वो कौन सी क्लास को बिलोंग करता है, तो उस हिसाब से आपको करना है। ये क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग होगा। और ये वाला वो है जीन वाला, जीन ऑर्डर जहाँ पे पूछा है, बहुत ही बेसिक तरीके से पूछा हुआ है, कॉमन सेंस से भी ये क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं, ठीक है। ओके, ये दोनों क्वेश्चंस मैंने बहुत ज़्यादा देखे, ये बहुत बार रिपीट हो रहे थे तो मैंने सोचा मैं आपको दिखा देती हूँ। ईजी क्वेश्चंस हैं, ये दोनों क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं। जैसे ये रिपीट हो रहे हैं ना, ऐसी और भी क्वेश्चंस हैं जो रिपीट होते हैं। तो ये जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने बताया इनको कवर करना, फिर उसके बाद पी वाई क्यूज़ सॉल्व करना, और उन पी वाई क्यूज़ में से आपको जो लगे कि वो रह गया नहीं सॉल्व हो रहा उसके बारे में पढ़ना। इस तरीके से अपनी जो प्रिपरेशन की अप्रोच है उसको रखना, और फिर जो टॉपिक्स छूट जाएँ सिलेबस में से टाइम के अकॉर्डिंग उनमें से सिलेक्ट करना कि अब मैं ये वाला पढ़ लेता हूँ, ठीक है। कोशिश करना जितना ज़्यादा हो सके सिलेबस को कवर करने की, बट स्टार्टिंग आपको इन्हीं टॉपिक से करनी चाहिए, ये मेरा एक सजेशन रहेगा। Okay, so this was it guys for today, and if you like the video do hit the like button, share it with your friends and do subscribe the channel. Thank you so much guys, bye bye.
This ain't over.